हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे और एक नए क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि जीव विज्ञान यानी Biology के है और ये सेट नंबर 34 है। और ये जो चैप्टर है वो है वनस्पति विज्ञान के मानवीय पक्ष यानी बॉटनी ए ह्यूमन कंसर्न का यह चौथा भाग है। तो यदि आप किसी दूसरे सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यदि आप हमारे हर अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मीठा आलू निम्नलिखित में से किसे कहते हैं? तो इसमें से जो है आइपोमिया बटाटास को जो है मीठा आलू कहा जाता है। क्लोरमफेनिकॉल है तो यह एक प्रतिजैविक होता है। एट्रोपा बेलाडोना किस कुल में आता है? तो यह जो है सोलेनेसी में आता है। रेजिन प्रायः प्राप्त होते हैं तो रेजिन जो है पाइनेसी से प्राप्त होता है। अफीम मिलती है तो कच्चे फलों के अछीर से। कौन सा एल्कलॉइड अछीर से मिलता है? तो अफीम से मॉर्फिन। निम्नलिखित में से किसमें विटामिन ए सबसे अधिक होता है? तो विटामिन ए जो है गाजर में सबसे अधिक होता है। निम्नलिखित में स्तंभ वनस्पति या सब्जी यानी स्टेम वेजिटेबल किससे प्राप्त होती है? तो यह जो है आलू से प्राप्त होता है। बंद गोभी का वनस्पतिक नाम है तो ब्रेसिका ओलिरेसिया वेराइटी बोट्रिटिस। लोह तत्व प्रदान करने वाली सब्जी है तो पालक से भी जो है आयरन प्राप्त होता है, बैगन से और तरवी यानी ये सभी से जो है आयरन प्राप्त होता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। कत्था प्राप्त किया जाता है तो कत्था जो है अकेसिया कटेचू से प्राप्त किया जाता है। सिंकोना के क्विनोन की खोज सबसे पहले हुई थी तो यह जो है पेरू में हुआ था।
रौल्फिया सर्पेंटाइना किस कुल का पौधा है? तो यह जो है एपोसाइनेसी के अंतर्गत आता है। लौंग क्या है? तो लौंग जो है शुष्क पुष्पकली होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कुल है जो हमारे नित्य खाद्य में लगभग सभी प्रकार के दालों का स्रोत है? तो पेपिलियोनेसी। निम्नलिखित में से कौन सा लेग्यूम ऐसा है जिसके बीज से तेल, वनस्पतिक दूध तथा अत्यधिक प्रोटीन युक्त पदार्थ प्राप्त होते हैं? तो ग्लाइसिन मैक्स से। मूंगफली का उद्भव स्थान है तो ब्राजील। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा नट फल है जिसमें प्रोटीन अंतर्वस्तु यानी प्रोटीन कंटेंट जो है सबसे अधिक होता है? तो फूनस एमाइलेंडस बादाम से। किस पौधे की जड़ से प्राप्त औषधि मानसिक रोग का उपचार करती है? तो रौल्फिया। अभी हाल में कैंसर के उपचार हेतु एक अनावृत बीजी पौधे पर खोज हुई है, उसका नाम है तो टेक्सस बकेटा। लाख के कीड़े का पोषक पादप है तो ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। भारतीय वन परियोजना में वन सुरक्षा तथा वन रोपण कार्यक्रम कब से प्रारंभ हुआ? तो 1947 से। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान यानी सीडीआरआई स्थित है तो यह जो है लखनऊ में स्थित है। परिथरम किससे प्राप्त होता है? तो यह जो है क्राइसेंथेमम के पुष्प से प्राप्त होता है। उच्च रक्तचाप को कम करने की औषधि निम्नलिखित में से किस पौधे से प्राप्त होती है? तो रोल्फिया सर्पेंटाइना से।
निम्नलिखित में से किसकी छाल से गरम मसाला प्राप्त होता है? तो सिन्नेमोमम जेलिनिकम। निम्नलिखित में से कौन सा मसाला अम्बेलीफेरी कुल से प्राप्त होता है? तो सौंफ, जीरा और काला जीरा ये सभी जो है अम्बेलीफेरी कुल से प्राप्त होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। बायोगैस उत्पन्न होती है तो यह जो है गोबर से उत्पन्न होता है। स्टार्च से इथाइल अल्कोहल प्राप्त होता है तो किण्वनीकरण द्वारा। लेटेक्स है तो लेटेक्स जो है द्रवित हाइड्रोकार्बन का स्रोत होता है। बायोगैस उत्पन्न होती है तो वर्जित पदार्थ से। जैव मात्रा यानी बायोमास कहते हैं तो जीवित पदार्थ या उसके अवशिष्टों को जो है जैव मात्र कहा जाता है। जैव ईंधन कहलाता है तो जैव स्रोतों से प्राप्त ईंधन जो है जैव ईंधन कहलाता है। जैव ऊर्जा कितने प्रकार की होती है? तो पशु शक्ति तथा जैव ईंधन। पेट्रोलियम युक्त लेटेक्स निम्नलिखित में से किन कुलों में पाया जाता है? तो यूफोरबिएसी व एपोसाइनेसी इसमें भी जो है पाया जाता है। यूफोरबिएसी व स्केलपीडिएसी इसमें भी जो है पाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए तथा बी दोनों। अल्कोहल उत्पादन के लिए गन्ना, आलू, मक्का, चुकंदर जैसी फसलों के रोपण को कहते हैं तो इसको जो है ऊर्जा सस्यन कहा जाता है। प्रतिबंध एंजाइम की खोज किसने की? तो स्मिथ व नाथस ने। रम्बेफिट पनीर के निर्माण में कौन सा सूक्ष्मजीव सहायक है? तो पेनिसिलियम। विटामिन बी टू प्राप्त होता है तो असबया गोसिपाई से।
जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग में लाए जाने वाले जीवाणु हैं। तो राइजोबियम, क्लास्ट्रीडियम यह जो है जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग में लाया जाता है और नॉस्टक और एनाबिना भी जो है जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर यानी सी तथा बी दोनों। माइकोराइजा के अभाव में वृक्ष बोने रह जाते हैं। तो पाइनस व भोजपत्र के। उत्तक संवर्धन द्वारा पादप परिरक्षण में किस अंग का संवर्धन किया जाता है? तो शिखाग्र का। जर्मप्लाज्म संरक्षण से तो दुर्लभ एवं संकटग्रस्त पौधों को बचाया जा सकता है। सर्वप्रथम कौन सा अम्ल किण्वनीकरण द्वारा उत्पन्न हुआ? तो लैक्टिक एसिड यानी लैक्टिक अम्ल। सर्वप्रथम कौन सा विटामिन सूक्ष्मजीवी द्वारा उत्पन्न हुआ? तो विटामिन सी। जली त्वचा को दूसरी त्वचा पर स्थानांतरित किया जाता है तो ऑटोग्राफ्टिंग द्वारा। कुछ जैव पदार्थ जैसे ग्लूकोज, यूरिया, एंजाइम्स आदि शरीर द्रव में उपस्थित रहते हैं, इनके स्तर को किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? तो ऑटो एनालाइजर के द्वारा। एनएमआर से पता लगाया जा सकता है तो ऊतकों की उपापचयी क्रिया का। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ सहायक है तो यह जो है मस्तिष्क रोगों के निदान में सहायक है। गर्भधारण की जांच करने के लिए जैव चिकित्सीय यंत्र का नाम है तो अल्ट्रासाउंड प्रतिबिंबन। तो फ्रेंड्स सभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्द ही एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।